हेलो स्टुडेंस, वेलकम इन मा यूटूब चैनल, केमेस्ट्री इन गुजनाती भाई सिवमेचुकेशन विद्यार्थी मित्रो आज ना विडियो लेक्चर नी अंदर आपणे अधी सोषण ने असर करता परिबड़ो भी से बढ़सु एक वार बोर्ड नी एकजाम मा परस्प पुछाया लों कि अधी सोषण ने असर करता कया-कया परिबडोशे , तो परिबड़ो ना कुल छ नाम से कि पल आपड़ां जो हो जाहिए प्रक्रम ने पसर करता छो परीबड़ों मा पेलू अधी सोशित नो स्वभाव विद्याखी मिद्र तमने खबर होई जोई है कि अधी सोशों केटले सू अधी सोशित इतले सू जो तमने खबर ना होई तो आपना सरवातना चार वीडियो लेक्चर जोई ने वाई चेमा तमने पेला ने भीजा लेक्चर मती आप बदाज सब दोना अर्थ अने समझूती प्राप्त थसे तो अधी सोशित नो स्वभाव ते जरीते अधी सोशक नो स्वभाव अधी सोशित नी जेम अधी सोशक नो स्वभाव त्यार बाद अधी सोशक नो विशिस्ट ख्षेत्रफड अधी सोशक नो अधी सोशक नो अधी सोशक माटे प्राप्य विशिस्ट ख्षेत्रफड तार स्थाया पेला त्रण परीबडो त्यार मचिशे अधिसोषक दर्मियान वाईव नू दबान. अठो अधिसोषित वाईव नू दबान. छेका इधिसोषीत पा में, तो येनों चोकश दबान होई छे त्यार असर करतू परिबढ छे तांक मन, चोकश तांक मनें, अठो तो आपकानी अदिसोषक पर चोकस असर होगे शें। आज दर एक परिपणुसे आपने विस्तार्थी आज ना लेक्चर मा बढ़वानुशे। अने अदिसोषक नू सक्रियक करण। ता बधाची परिबढ़ो शे। तमने बे मारक ना प्रश्णनी अंदर पुचाये पन छे कि वे अधिसोषक नू असर करता परिबढ़ोँ जनाओ। तो बराबरी याद राखिये वानुँँँँँँँँँँँँँँँँँद्धा कुल शाव परिबढ़ोँ छे। अधिसोषित नो स्वभाव, अधिसोषक नो स्वभाव अधिसोषक नू विशेषक खेत्र फडु, त्यान बाद वायू नू दभण, तापमान अगेद अधिसोषक नू संक्रिय करणु तो चालो. एक पचे एक दरेक विशे विश्तार्थी बढिए अधिसोशन ना प्रक्रम दर में जेका आपल अधिसोशित उप्योग में लेए छीए तो दरेक अधिसोशित ने पोतानी एक लाक्षनिक्ता होई छे अने ते लाक्षनिक्ता थ्वायना स्वभावने आधारे ए अधिसोषण पामेशे मानी लोक्या आपने किटलाक वाईव लेएशे एमोनिया छे, कार्बन डायोकसाइड वाईव छे त्यार पसे आपने पाणी नी बाषपने लेए तो अवह वाईव नायो bh पाली नी बाषपने दी तो अवह वाईव अवस्था महशे ता दर्यक हट्य पोतासोः चोक्य स्वभावसे आ वध्या चक्या उऊचा-उतकलन विद्दु धरावेचे आ वध्या विद उतकलन ao news विदु कालन विदु उच्या चक्या-ए તો ક્રાંતીક તાપમાન વદુ હોઈ તાં બધા જોઈંઓ છેના ક્રાંતીક તાપમાન વદુ હોઈ માટે अब बदा प्रकार गावाई ओ, सेल आइथी प्रवाही करण पामें, हमें जे सेल आइथी प्रवाही करण पामें, तेवा वाईव नू अदी सोशन छे, ए वधू प्रमाण मा ठाये छे, तो विद्यार्थी मित्रों खुब खुब अबित्तिनी वाद, के जे वाईवो नू उतकरन विंदू उचु होई एटले के तेनू प्रवाई करन खुब सेल होई तेवा वाईवो छे ए वदू अदिशोशन पामे वैं तेना थियूल्टु मा निलोग आपणा आप्रकारना W व裡दा छे अबधाज वाईव झे खे अमना उतकरन मिंदू नीचा अब्धा जोई म मना उतकरन માંતા મિંદુ નીચા હઓય આપણે લખી શકીએ કેનું ક્રાંતિક તાપમાન છે એ નિચું હોય કાંતિક તાપાં નિચું હોય માટે આ બદાજ પ્રકારના વાય ઓ છે એ સેરાઇથી પ્રવાહિકરણ 9 પામે તાપણે વાય ઓ છે એને આપણે ખાસ કરીએશે કાઈ ની વાય ઓ કાણે ઓડાણા તાપમાને એ વાય ઓ વસ્થાની અંદર હોય કરેક અદી સોસીત વાય ને બોતાનો સભાલાવ છે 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 લાય થી પ્રવાય કરણ પામે તે બધદાજ વાય તે વાય નું અદી સોસ્ણ વતે છે લાય થી પ્રવાય કરણ ન પામે તેવા વાય નું અદી સોસ્ણ ખું ઓછું તે તે અનું કરણ બીંય નું કરણ કરણ ઔ્ય નું માય નું કરણ જંફય નું લૂ તે વાયન અંનું અદી સોસ્ણ तो तमारे जोहू पड़े कि मैं उंचा उत्कलन मिन्दू बाड़े प्रवाही तैनू प्रवाही करण से रहे थी थाई शके मटे येनू अधिसोषण वदू थासे विद्यार्थी मित्रो आपने आगर ना लग दिया और एक्चर निया दर अधिसोषण को विश्य भड़ी गया जो सिरी काचे अब सिरी काचे जोशे एक खास प्रकारे मोटे भागे हमें सार पाणी ना अधिसोषण में भप्राई जेरे आपने नू लेक्टप खरी दियू हो तो एने अथोद इलेक्ट्रोनिक्स साधन होई तो एने भेजवाडा वातावरण मा भेजनी असर्थी बगडता अटकवा माटे तम नेक सफेद कलोर ना पाउडर नी परीकी आपे जे अपने यहां सपस राखवानी थाई तो इस सिलीका जेल होई कि जे वातावरण माथी भेजनों अधिसोशन करे जदी इलेक्ट्रोनिक्स उपकरणों छे एने भेजनी असर्थ न थाए फ्वा ओची थाए और बगडता अटकवी शकाए बड़ा सिलीका जेल छे एने आपने चाल कोल नी जगिये रंग दूर करवा माटे उप्योग मा नौल लई शकाए आपने जानिया ची आपने भनिया कि चार कोल सकर यकुरूद कोल शो तो चार कोल शे खाणे नों पीड़ों रंगों को दूर करवा थाए रंगों को ने दूर करवा माटे थाए छे माटी तो माटी चे स्कीन पर थी दाक्रा तरीक आपने भनिया किया कि मुल्तांग नी माटी होय तो स्कीन पर थी तेली बिंदुआने दूर करे छे अने बधूमा ना ना जीव जनतुनों पन अधिसोशा करी शके तो दरेक ने सोभा हो छे आज रिते अलगलत प्रकाली धातू अची धातू ना ओक्साइड जापने उदिपक तरीके उप्योग मालिये छे दाक्रा तरे के हेबर विधिनियंदर आपने लोखण नों पाउडर छे ए उदिपक तरीके उप्योग करिये तो ए पन अधिसोशक तरीके शे आणों बर दरेक अधिसोशक छे पता नों सोभा हो छे वधुम आ अधिसोशक छी मोटे भागे चिद्राड हो छे जैं अधिसोशकनों चिद्राड़ पाण Na Naam वधारे तेम ते अधिसोषनमा उप्योगी अने धातु के धातुना अक्सर उप्योग मा लेता होई तो तेना 40000 करता एप पाउड ञळ चो रूपनी यंदर एवधु असर कारक उधिप तरीखए वरते शे वादू असर कारक अधिसोसा तरीखे बरते चे तौन दरेक अधिसोसी तेने एनो स्वभाव छे एनी लाक्षनिक्ता छे ते मुझाबज तेने उप्योग मा लई शकाए वातावनमा प्रदुशकोन अधिसोसन करवो हो तो चारकोन उप्योग करी शकाए पण भेजवातावनमा फिदूर करवो हो तो सिरीका जिलज उप्योग मा लेई शकाए पण हमारे रासानिक प्रकल्वनी अंदर प्रक्रियन वेग वजान हो हो तो धातों के धातों ना उक्साइड उप्योग मा लेवाई तेमा पण खासियत के भेजो है बर्वीदी हो तो लो पण भीजाबे अगत्यना परिवड़ो के भई अधी सोशकपनों विस्प counterpart ग्षे तो आपने हम लखी शकी एक ग्राम अधी अधी सोशक माथी प्राप्य प्रुष्ट क्षेत्रफड यह एक ग्राम अधी सोशक माथी प्राप्य प्रुष्ट क्षेत्रफड ता प्राप्य प्रुष्ट क्षेत्रफड ता प्राप्य प्रुष्ट क्षेत्रफड ने आपने के छे अधी सोशक नू विशिष्ट क्षेत्र अधिसोषण नी मात्रा वधारे तो आपना लखी शक्येश किये छिए के जेम क्षेत्रफड वधू अधिसोषण विश्ट वधू तेम वधारे प्रमाणमा अधिसोषण थाए अधिसोषण तो आपना अना प्रशिना भागनी अदर भण सुके कलीलो छे वधू सारा अधिसोषण वो छे सा माटे तो कलील छे अतिसुक्षम हो छे अनी सपाटी नुक शेत्रफड वधारे छे अनना माटे अधिसोषण वधू करे छे आपना इनकों जोई के बै धातुना चोसला करता धातुनों पाउडर बारिक पाउडर से वधू सारा अधिसोषण छे कालका जेम बारिक पाउडर थाए येम सपाटी नुक शेत्रफड वधे सपाटी नुक शेत्रफड वधे माटे अधिसोषण पामबा माटे नी जग्या तबदू माटे अधिसोषण नू प्रमाण वथा है, तो आम जेव पुरुष्टक्षेत्रफण वधू प्राब्त थाए, तेम अधिसोषण न शेही वथारित थतुवएचे तो त्यार माल आपणे वात करिये, वायू ना दबान नी, तो अधिसोषण माटे, एम केछे का वायू नू दबान छे खोबू महत्वनों भाग बजवेश है, आपणे अधिसोषण नी मात्रा छे, यहने एक्स बाई एम अवडे दर्शावी शक्ये छे, तो एक्स बाई एम वायू झौई नी, पण अधिसोषण नी मात्रा छे, अच्छा अधिसोषण नी मात्रा एक्टले सुखव ने केछ वाधिर, तो कितला आपणा माद मानमा अधिसोषण छे ज एम आदिसोषण अधिसोषक नु ग्राम मा वजन хозя Commonwealth एम बराबर अधिसोषक नु ग्राम माँ वजन ग्राम छय अंगरम मुझ जीवणए दर्साव ज्य ग्राम मा वजन इक्स बढ़ा बरसु तो के अधिसोषीत नी सांद्रत रत अचा अधिसोशित नी सांद्रता मारे लेवानी आवे कई आरे तो के अधिसोशन पामेल वायू अन्य मुक्त वायू वच्चेक संतुलंस सपाय। त्यारे अधिसोशित वायू नी सांद्रता छे आपने मिली मोलेकम मा लईयेशे। तो अधी सोसित वायूनी मात्रा, अथ वायूनी सांध्रता, अने अधी सोषक नु वजन ए बन्येना गुणोत्तर ने केवामा आवे छे अधी सोषक नी मात्रा, अधी सोषक नी मात्रा विरूद, जो दबाणनों आलेक दोरवामां आवे, अधी सोषण नी मात्रा, एकस बाई एम, छे एन, आपने, दबान साथे लिए छिए, तो यहां जोवा अपडए छे के, जेम जेम दबान वत्तू जाए, निचा दबाने, जेम जेम दबान वत्तू अधिसोषण नी मात्रामा वधार हो थाईछे अने फ्रूंटली चाहे सम्तापी अधिसोषण वक्रों विसे बन सुके X by M विरुद P नो आलेक छे आपने एक प्रकार नो वक्र मने अचा आजेके वक्र मने छे ने आपने कहिए छे अधिसोषण सम्तापी वक्र तो अधिसोषण सम्तापी वक्रों चे मने कहवाए तो के अधिसोषण नी मात्रा विरुद दबार नो आलेक दोर्वामा आवे तो आपने एक वक्र प्राप्त थाईछे आँ वक्र ने कहवाए छे अधिसोषण सम्तापी वक्र अधी सोशन सम्तापी वक्रों चे एदनी साथे तापमान पन सम्कड़ेलू छे तो आणी साथем आपने पांचоновण ब Dollar जोड़ी दिएछे तो सूट चे चे तापमान तो केंके चैके तापमान अधी सोसननू प्रक्रम चे उसमाँग्षेपपप प्रक्रम छे कोई पन उसमा ख्षेपक प्रक्रम होई एना मांटे तापमान वदर हमेशा प्रतिकुळु सामीत थाई छे एट लेके तापमान वधता अधिसोषण नी मात्रा कटे छे तो एना मत्मदे थे में गजोमित्रो आएकसो पंचाहू केल्विन तापमान वख्र होई अधिसोषण मात्राँचै महां पूचू 220 ef केल्विन तापमान तुम आधिसोषण नी मात्रा कटे छे तो अपने नकिएछे के तापमान वदे ते अधिसोषण नी मात्रा एकस बाई एम छे एक अटे छे हवे एकस बाई एम विरुद पीनों आलेक दोयर जेने आपने अधिसोसन संतापी वक्रों कईये छे एना अलग-अलग प्रकार ना कुल पांच प्रकार छे आँ पांच प्रकार पईकी विद्याहिमित्रों तमारे बेल प्रकार भणवाना छे एक छे फ्रूंड लीच संतापी अधिसोसन वक्र अने बिजू छे लेंग मियोर संतापी अधिसोसन वक्र जी नीट मांटे खुबखु बगत यानों पॉंसेप्ट छे तो आपने या भाग मां जोई कि मैं वाईव मुद्वान अने ताप माननी सुमसर थाई छे अधिसोसक नू सक्रिय करण अधिसोसक ने अधिसोसक ने अन्दर तपवा मां अवे छे तपवा मां एटले नी सपाटी पर जो कोई अधिसोसित वाई होई तो यह दूर थाई यह दूर थाई एना चिद्रों छे खाली थाई अधिसोसक नी सपाटी पर ना जेथी ए अधिसोसर मांटे वदू सक्षम बने तो एने के वाई छे अधिसोसक नो सक्रिय करण बाचू रिपीट करो चू के अधिसोसक ने हवानी गेराजरी नी अन्दर एने तपवा मां आव अधिसोसक बामिय हो यह तो तए दूर थाई एक दूर थाई मांटे अधिसोसक छे एनी सपाटी छे एनी एक्षिद्रों छे ए अधिसोसक ना शक्रिय करण मांटे आपने मोटे बाचे तापमान और दबाणनों उपयोग करिये छे अने आपने सुद्ध सपाटी छे प्राप्त करीछे। मारी युआ कि सिलीका जेल छे एनो आपने मदथी बाश्पना आपके भेजना अणुआ अधिसोशन केई। अफमग समीबाद सिलीका जेल छे एति हे अधिसोशन ती मदधिस उपयोग में नाविशके। अधिसोशन केई। अधी सोशित नो सवभाव, अधी सोशक नो सवभाव, अधी सोशक नो विशिश्टक्षित्रफण, वायू नू दबान, वायू नू ताक्मन, अधी सोशक नू सक्रिय करण जेना विस्टे आजना वीडियो लेक्चर मा आपने विस्तार थी पढ़ियां विध्यारफी मित्रों लेक्चर गमिऊने तो लाइक करवानु शेयर करवानु जुक्सों नहीं